अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. अभी तो ये फूल झुके झुके हैं, दो दिन से बारिश हो रही थी और अभी यहाँ टेरेस पर जाली पर नाली की कुछ पत्ते भर गए थे तो वो पूरी टेरेस में पानी भरा था। मैंने अभी वाइपर किया हुआ और फिर लेकिन मैंने ये झुकी हुई टहनियों को देखा, ये ओलिएंडर यानी कि पिंक कनेर है और ये गुच्छे में काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग करता है। गर्मियों का ये परमानेंट प्लांट है, ये परमानेंट प्लांट है, गर्मियों में अच्छी ब्लूमिंग करता है। तो ये खूबसूरत से फूल प्लांट में भरे रहें, हेल्दी फूल, तो उसके लिए सूखे फूलों को आप हटाते रहिए। सूखने के साथ साथ ये बारिश में भीग गए हैं तो प्लांट पर बेवजह वज़न करते हैं और इन फूलों से आप ना एंजाइम बना सकते हैं, बहुत अच्छा एंजाइम तैयार होता है। तो कनेर की कोई सी भी वैरायटी हो आप जो है उसको ज़रूर ऐड कर लीजिए और अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है। ये इतना ज़्यादा भर देता है गार्डन को फूलों से और बहुत लो केयर प्लांट है, इसमें ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती है। फर्टिलाइज़र जब ब्लूमिंग हो रही है तो मैं पंद्रह दिन में, बीस दिन में एक मुट्ठी कोई भी खाद डालती हूँ, पर आप तो ये जानते हैं कि मैं ज़्यादातर गोट मैन्योर यूज़ करती हूँ। इसको मैंने टिन कनस्तर में लगाया हुआ है और बस उतनी ही मिट्टी में ये इतना बड़ा ट्री का शेप लेता जा रहा है और पानी की वजह से इसकी टहनियाँ झुक गई तो आज हम इसको सपोर्ट देंगे। मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि पानी रुके और मैं इसको बांध दूँ। एक जगह से मैंने इसको बांधा हुआ था, लेकिन अब इसकी टहनियाँ फिर से बड़ी हो गई। प्रूनिंग की थी थोड़ी सी, हाँ रिपोर्टिंग मैंने नहीं की थी। रिपोर्टिंग मैंने इसकी तीन साल से नहीं की है। जब से मैंने इस प्लांट को लगाया है तब से रिपोर्टिंग की ही नहीं है, इसीलिए मैं कहती हूँ कि ये लो केयर प्लांट है। मेरे पास कोई भी प्लांट हो मैं अपना एक्सपीरियंस ही शेयर करती हूँ, तो मैंने इसमें आज तक कभी कोई पेस्ट नहीं देखा है। वैसे ये प्लांट कनेर का पॉइजनस होता है, जहरीला होता है। जब भी इसके साथ आप काम करें तो फ़ौरन ही काम करने के बाद हाथ धो लें और या फिर ग्लव्स पहनकर काम करें। पर ग्लव्स पहनकर काम हो नहीं पाता है, इसलिए मैं पहनती नहीं हूँ। पर अपने आँखों पर या बॉडी के किसी भी हिस्से पर हाथ लगाने से पहले आपको हाथ वॉश कर लेना चाहिए, नहीं तो वो पॉइजनस की वजह से इचिंग होती है स्किन पर। तो मैं जूट की रोप लेकर आती हूँ, तार वगैरह से नहीं बांधना चाहिए क्योंकि उससे टहनियाँ कट जाती हैं। जैसे ही हवा चलती है, आंधी आती है तो कट जाती हैं। जूट रोप बहुत अच्छी होती है, इससे सपोर्ट भी मिल जाता है, काफ़ी दिन मजबूती से चलती है और जब ख़राब हो जाए तो आप चेंज कर दीजिए। ये हमारे पास कंस्ट्रक्शन से बची हुई रखी थी। तो देखिए मैंने इस प्लांट को बांध दिया हुआ है। अब क्या होगा कि नीचे जितने भी प्लांट्स हैं उनको थोड़ी सी सनलाइट मिलती रहेगी।
और ये सेफ़ भी रहते हैं, छोटे-छोटे प्लांट्स होते हैं, बड़े प्लांट की आड़ में सेफ़ रहते हैं। तो आपको बड़े प्लांट को ज़रूर ग्रो करना चाहिए, साइड से उन्हें लगाइए और उनके नीचे आप छोटे-छोटे प्लांटर रखिए, आपके गार्डन में एक बुशी लुक आ जाता है। इसका टिन कनस्तर देखिए, मैंने इसमें अभी थोड़े दिन पहले खाद दी थी, तो अभी मैं कोई खाद नहीं दे रही हूँ। और अब हम ये रिज़ल्ट दिखा रहे हैं। इसको मैंने रेनी सीज़न में कटिंग से लगाया हुआ था, इसी प्लांट की कटिंग है। तो ये देखिए कितना प्यारा सा कटिंग रेडी हो गई है। अभी मैं आपको और भी कटिंग लगाकर दिखाऊंगी कि कैसे लगाई जाती है। हल्का सा प्रून किया था तो दो टहनियाँ तीन टहनियाँ हो गई और एक कटिंग और इसमें लगी हुई है, वो अभी हरी है लेकिन कोई भी ग्रोथ नहीं नज़र आ रही है। कटिंग लगाने के लिए मैंने ये टहनी चुनी है जो पेंसिल से भी ज़्यादा थिक है। इतनी उंगली जितनी मोटी आपको कटिंग को ले लेना चाहिए, जो हल्की ब्राउन हो, बहुत हरी टहनी नहीं। वैसे तो इसकी टॉप की छोटी-छोटी सी टहनियाँ भी ग्रो हो जाती हैं, लेकिन अच्छी ग्रोथ के लिए, फ्लावरिंग के लिए आपको इतनी मोटी टहनी ज़रूरी है। आप इन सब टहनी को, तीन चार टहनी को ग्रो कर लीजिए, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि एक होती है ग्रो, एक आध नहीं भी होती है। तो मैंने देखिए कटिंग कर ली हुई है और अब आपको इसको रूटिंग जेल के तौर पर एलोवेरा यूज़ कर लेना चाहिए। आप हल्दी चाहें तो हल्दी लगा लीजिए, सिनेमन पाउडर लगा लीजिए और फिर इनके पत्तों को रिमूव कीजिए। रिमूव कर देने से जो टहनी है वो ज़्यादा हिलती नहीं हवा लगने की वजह से, और अच्छे से ग्रोथ हो जाती है टहनी की। प्लस जो एक्स्ट्रा एनर्जी मिट्टी से लेता है वो नहीं लेगा। कटिंग के पास ही लगा दें कटिंग को तो एक्स्ट्रा केयर नहीं करनी पड़ेगी। और इसी वजह से मैंने इस प्लांटर में थोड़ा सा नाइफ़ की हेल्प से खोद लिया है और कटिंग को हम इसी में ग्रो कर देते हैं। थोड़ा सा वाटरिंग करके कहीं प्लांट की शेड में रख देंगे। तो वो हिल डुल रही थी तो मैंने थोड़ा सा उसमें और गड्ढा बनाकर और अच्छी सी इसके ऊपर हल्की हल्की मिट्टी हम बनी हुई डाल देंगे तो इसको हेल्प भी मिल जाएगी, कटिंग को भी मिलेगी और इसको भी मिलेगी। प्लस आप क्या कर सकते हैं कि पानी में ग्रो कीजिए। वैसे तो मौसम का कोई भरोसा नहीं है, आजकल बारिशें हो रही हैं तो हो सकता है लग भी जाए और मार्च तो जा चुका है, ज़्यादा गर्मी की शुरुआत में कटिंग लगती भी नहीं है, थोड़ी केयर ज़्यादा करनी पड़ती है। तो ऐसे में हंड्रेड परसेंट चांसेस आपको पानी में ग्रो करने पर मिल जाएंगे। तो बड़े प्लांट से मैंने कुछ टहनियाँ और इस पानी में डाल दी है, इससे आपका एक फ्लावर पॉट तैयार हो गया है। इसको कहीं पर भी आप डेकोरेट करके रखिए, कट फ्लावर के तौर पर बहुत अच्छी डेकोरेशन होती है इससे। और इसको आप शेड में रख दीजिए, रूम में भी रख लीजिए और इसमें जब रूटिंग हो जाए तो आप इसको मिट्टी में ग्रो कर दीजिएगा। तो ओलियंडर प्लांट की ये खासियत है कि ये कट फ्लावर के तौर पर भी बहुत खूबसूरत लगता है। इससे सजाइए अपने रूम को, टेबल को।
रोड साइड जाइए, आपको बहुत सारे खिले हुए इस प्लांट के फूल मिल जाएंगे। आप थोड़ी सी कटिंग लाकर ग्रो कीजिए, फ्री में प्लांट तैयार हो जाएंगे। और एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कर लीजिए और फिर अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।